हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel S to S study. दोस्तों, आज का हमारा नया टॉपिक है Class 12th physics. यदि आप boardexam सन 2023 के लिए तैयारी कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे पांच अति लघु उत्तरीय प्रश्न जो दो, दो, दो नंबर में पूछे जाते हैं। तो शुरू करते हैं आज की नई वीडियो। और इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि boardexam में आपके प्रश्न जो किस प्रकार से पूछे जाते हैं। तो पढ़ लेते हैं एक बार प्रश्न को। वैद्युत फ्लक्स की परिभाषा लिखिए तथा सूत्र मात्रक भी लिखिए। तो दोस्तों, यह है पहला आपका प्रश्न जो boardexam के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो इसकी आपको थ्योरी लिखनी है। किसी बंद परिपथ से गुजरने वाली बल रेखाओं की संख्या को वैद्युत फ्लक्स कहते हैं। इसे फाई ई से व्यक्त करते हैं। तो दोस्तों, इसकी मैंने बहुत ही आसान करके थ्योरी लिख दी है, आपको इसे तैयार कर लेना चाहिए। और इसका मैंने सूत्र भी लिख दिया है, phi E is equal to E D A cos theta, और मात्रक है इसका newton into metre square upon coulomb. तो दोस्तों, ये है हमारा पहला प्रश्न जो boardexam के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो दोस्तों, अब देखते हैं अपना अगला प्रश्न जो किस प्रकार से है। तो दोस्तों, ये है आपका अगला महत्वपूर्ण अति लघु उत्तरीय प्रश्न। तो पढ़ लेते हैं इसको भी एक बार। वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता की परिभाषा लिखिए एवं सूत्र मात्रक भी लिखिए। दोस्तों, आपके boardexam में इसी प्रकार से प्रश्न पूछा जाएगा। तो इसका हमने उत्तर बहुत ही आसान तरीके से लिख दिया है। वैद्युत क्षेत्र में रखे परीक्षण आवेश पर लगने वाला बल तथा परीक्षण आवेश के अनुपात को वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं। दोस्तों, बहुत ही आसान तरीके से हमने इसका उत्तर लिख दिया है और हमने इसका सूत्र E बराबर F अपॉन Q, तो इसका मात्रक हो जाएगा F, F का मात्रक न्यूटन और अपॉन Q का मात्रक होता है कूलाम। तो दोस्तों, यह है आपका दूसरा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो boardexam में कई बार पूछा चुका है। ये दो नंबर में आता ही आता है boardexam में। यदि आप सन 2023 के boardexam के लिए तैयार कर रही हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो बन रही है वीडियो के अंत तक। तो अब हम देखते हैं अपना अगला महत्वपूर्ण प्रश्न जो किस प्रकार से है। तो दोस्तों, ये है आपका अगला प्रश्न जो boardexam के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो पढ़ लेते हैं इसको भी एक बार। गॉस के प्रमेय की परिभाषा लिखिए। तो दोस्तों, इसके भी हमने बहुत ही शॉर्ट करके परिभाषा लिख दी है जो boardexam के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है वीडियो, तो देखते रहिए। तो इसके हमने परिभाषा लिखी है, किसी बंद पृष्ठ ए से गुजरने वाला फ्लक्स फाई ई फ्लक्स को कहते हैं हम फाई ई। उस पृष्ठ द्वारा परिबद्ध कुल आवेश, आवेश को कहते हैं क्यू, का वन अपॉन एप्सिलॉन ज़ीरो गुना होता है। तो पढ़ लेते हैं दोबारा, किसी बंद पृष्ठ ए से गुजरने वाला वैद्य वाला फ्लक्स फाई ई उस पृष्ठ द्वारा परिबद्ध कुल आवेश क्यू का वन अपॉन एप्सिलॉन ज़ीरो गुना होता है। तो दोस्तों ये देख सकते हैं गॉस की प्रमेय का सूत्र phi E upon sorry phi E बराबर क्यू अपॉन एप्सिलॉन ज़ीरो। तो दोस्तों ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अब देखते हैं अपना अगला प्रश्न जो किस प्रकार से है। तो दोस्तों ये है आपका चौथा महत्वपूर्ण अतिलघु उत्तरीय प्रश्न जो किस प्रकार से आ सकता है। देखिए, वैद्युत धारिता की परिभाषा लिखिए तथा सूत्र मात्रक और बीमा लिखिए। तो दोस्तों ये आपके boardexam में इसी प्रकार से पूछा जा सकता है, तो इसका आपको उत्तर लिख देना है। किसी चालक को आवेश देने पर उसके विभव में उसी अनुपात में वृद्धि हो जाती है जिसे वैद्युत धारिता कहते हैं। इसे सी से व्यक्त करते हैं। बहुत ही सिंपल थ्योरी बनाई है इसकी हमने, और इसका सूत्र है वैद्युत धारिता का सी बराबर क्यू अपॉन we, और इसका मात्रक होता है फैरड, और इसकी बीमा होती है M minus one L minus two T four A two. तो दोस्तों इसको भी आपको तैयार कर लेना चाहिए boardexam के लिए, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट थ्योरी है ये। अब देखते हैं अपना लास्ट में पांचवा महत्वपूर्ण प्रश्न जो किस प्रकार से है। तो दोस्तों ये है आपका पांचवा महत्वपूर्ण अतिलघु उत्तरीय प्रश्न जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो पढ़ लेते हैं इसको भी एक बार। तो दोस्तों वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण से आप क्या समझते हैं, सूत्र मात्रक एवं बीमा लिखिए। तो दोस्तों इसकी भी आपको बीमा और मात्रक और सूत्र तीनों चीज़ लिखनी है और इसकी थ्योरी भी लिखनी है आपको। तो हमने आपको बता दिया कि किस प्रकार से आपको पेपर में लिखना है और किस प्रकार से इसका प्रश्न पूछा जा सकता है। तो पढ़ लेते हैं एक बार इसकी थ्योरी को। जब दो बराबर व विपरीत आवेश एक दूसरे से अल्पतम दूरी पर स्थित होते हैं तब उनमें से कोई एक आवेश तथा दोनों आवेशों के बीच की दूरी के गुणनफल को वैद्युत ध्रुव आघूर्ण कहते हैं। इसे पी से व्यक्त करते हैं। तो दोस्तों बहुत ही आसान थ्योरी हमने इसकी लिखवा दी है और इसका सूत्र होता है पी बराबर क्यू गुणा टू एल और इसका मात्रक होता है कूलाम इंटू मीटर और इसकी बीमा होती है एल टी ए। तो दोस्तों आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना। पांच इम्पोर्टेंट अति लघु उत्तरीय प्रश्न या कह सकते हैं पांच इम्पोर्टेंट परिभाषा। तो चलिए दोस्तों वीडियो करते हैं समाप्त। जय हिंद, जय भारत।